अगर मुझे में कमी होती तो परदेश की जनता मुझे 10 सीटे नहीं देती यह कहना है दुश्यन चोटाला का पानिपत पहुँचे दुश्यन चोटाला ने यह बात ओम प्रकास चोटाला के ब्यान पर कही उन्होंने कहा कि गड़बंदन की सरकार पूरे 5 साल चलेगी जल्द ही स्वश्च भारत मिशन के तहट सभी नेता अपने शित्र में अभियान चलाकर वाटर ट्रीटमेंट प्लां है कि यह गड़बंदन की सरकार 27 सरकार की तरह चल रही है उन्होंने कहा कि जनता से वाइदा किया गया था कि एच्टेट के सेंटर 50 किलो मेटर के दाएरे में होंगे जिसे पूरा किया गया है शराब के ठेके गांव से बाहर होंगे इसको लेकर पंचायतों से resolution मंगाया गया है उन्होंने कांग्रेस पर आरोप लगाते हुए कहा कि कांग्रेस ने 10 साल में 700 रुपे पैंशन बढ़ाई थी और हमने 60 दिन में ही गड़बंदन की सरकार ने 200 रुपे पैंशन बढ़ा दी है दिल्ली में होने वाले चुनावों पर दुशन चोटाला ने क कहा कि 11 तरीक को दिल्ली की सदस्य कमेटी फैसला लेगी कि चुनाव अकेले लड़ने हैं या घड़बंदन के साथ उन्होंने कहा कि उध्योगों को बढ़ावा देने के लिए नई नीतियां बनाई जा रही हैं दोनों पार्टियों के सहयोग से अब तक 9 फैसले लिए गए हैं दोनों ही पार्टियों के घोशना पत्र में ये घोशनाएं थी दुशन चोटाला ने कहा कि टोल प्लाजा के उपर बोर्ड लगाया जाएगा कि कितने पैसे वह ले चुके हैं इसका भी साब रखा जाएगा उन्होंने उन्परकास चोटाला के बयान पर बोलते हुए कह कि वह तो सिर्फ इतना ही कहेंगे कि उन्हें एक पार्टी संगठन से निकाला गया है अगर उनमें कुछ खामियां होती तो परदेश की जनता उन्हें चुनकर नहीं भेजती और ना ही उन्हें दस विधायक देती उन्होंने उनके दूसरे बयान पर कि सरकार उनसे डरती है इसलिए जेल से बाहर नहीं निकाल रही कहा कि यह निरने दिली सरकार का है पानिपत के गाम सिवाह में बनने वाले बस टैंड के पास जल्द ही हाईवे पर फ्लाइवर बनेगा ताकि लोगों को इसका लाब मिल सके दुशन चोटाला ने कहा कि जेन यू के छात्रों को प्र जाहिए इस हरेनों सरकार केंसर नाव प्रिवेंशिन के लिए इसके उपर तो पहले भी जाहे वो गगर के बैंक्स के उपर ट्रीट्मेंट प्लांट की बात हो आपके पाणिपत के अंदर तो जितना ज्यादा काम वोटर ट्रीट्मेंट पे किया गया है उतना ही कम है और कल यह हमारी स्वच भारत मीशन के उपर मीटिंग थी इसके अंदर विदायक डांडा जी चेर्मेन है उसके अंदर यह लक्षे लिया गया जितने मीशन के सदस्धे है तमाम सदस्धे दो-दो जिले अड़ॉप्ट करकर पंदरा पंदरा दिनों के अंदर बेठके करकर कैसे गवर्मेंट की अलग जो है जिससे हम वेस्ट वाटर जो है उसको भी ट्रीट करकर अगरी कल्चर में और अलग फील्ड में दिया जाए जिससे यह केमिकलाइज़ वाटर को ग्राउंड में ना पुछाया लिए उसके उपर कदम अठाए लिए रियाना की पॉलिटिक्स में आज सबसे बड़ी बात है कि एक स्टेबल गवर्मेंट रियाना प्रदेश के अंतर है और उसको हम देखते हैं एक चीज सपस्ट हो जाती है कि आज भी बख्ष में बैठें लोगों को कहीं न कहीं यह गबराहट है कि ऐसी स्टेबल गवर्मेंट प्रदेश में कैसे चले हमने तो पहले दिन जब य कि पांच साल तक स्टेबलिटी प्रदेश में लेकर आएंगे और उसके बाद एक ऐसे मोड पर काम करना शुरू किया जिसके अंदर चाहे एच्टाइट के पेपर को पचास किलोमेटर के दाएरे में कंप्लीट कराने की बात है चाहे गाहं ग्रामीन शेतर से ठेकों को है बड़ी खुशी होती है आप से साजा करते हुए कि जो कानून पहले था जिसके अंदर कर कोई गाहों में एक भी लीगल ड्रॉप ऐलकॉल की बाड़ता था तो उसको आगे ठेका दे दिया जाता तो उसकानून को समाप्त करकर पंचायती राज एक्ट में संचोदन लाकर ग्राम सबाओं को यह दिकार दिया और बड़ी खुशी है कई अलके तो ऐसे है जहां 33 परसेंट जादा गाओं ने ग्राम सबा करी रेजुलूशन पारित करे पर आगामी एक्साइज पॉलिशी ने उनको इटाएंगे और बेहत कुशी की बात है कि जो आइनेल्डी की सरका में 60 दिनों के अंदर हमने 500 रुपे बढपा पेंशन बढ़ाने का काम किया और उसके साथ कानून यह भी पारित किया जो रेल लेबर वेलफेर फंड है जिसके अंदर कंस्ट्रक्शन लेबर या रिजिस्टर्ड लेबर से जब वो अपने रिटायरमेंट एज पर आएंगे सेव होता है और यह कानून के तोर पर पारित कर दिया अगर पेंशन आने वाड़े समय पच्छी सो तीन अजार होगी तो उनको 2700 से लेकर 3000 और तीन अजार से लेकर 3500 रुपे पेंशन दी जाएगी तो मैं मानता हूं कि हर वर्क के लिए कमेरे के लिए और कमेरे के अंदर म साथ में जो 11 सदस्य कमेटी पार्टी के पहले स्तापना दिवस पर पनाई थी उसकी बैठक बुलाई है उस बैठक के बाद आगे का निर्ने लिया जाएगा कि क्या हम दिली के चुनाव के अंदर इंडिपेंडेंटी लडेंगे मिलकर लडेंगे क्यों कि ये विशे दिली प्रदेश कारेकारणी के सदस्यों का है ना कि अरियाना प्रदेश के अंदर पहले भी इंडिस्ट्रियल पॉलिशी चार केटेग्रीज में बाटी गी थी A B C D उसके बाद फुटवेर पॉलिशी अलग आई थी टेक्स्टाइल पॉलिशी अलग आई थी क्योंकि नई सरकार के अंदर अनेक चीजों पर काम चल रहा है चाहे रिजिस्ट्रेशन ऑफ लेबर वर्कर्स है चाहे सर्वे ऑफ इंडिस्ट्री है सबसे इंट्रेस्टिंग चीज तो यह थी कि एक्जैक्ट नंबर ऑफ इंडिस्ट्री जो है आज वह भी डाटा प्रदेश में उपलब्द है क्योंकि बहुत सी ऐसी इंडिस्ट्री जो अपने लाइसेंस रिन्यू नहीं कराते है इसले सरकार ने इंडिपेंडेंटली पूरे अर्याना प्रदेश के 22 जलों में इंडिस्ट्री के सर्वे करवाए है और जैसे ही सर्वे के अंदर एक्जैक्ट नंबर ऑफ नौ चीजे कॉमन मिनमम प्रोग्राम के अंदर और अल्रेडी दोनों पार्टियों ने मिलकर अप्लूब कर दी है जिसके अंदर चाहे है कोट के अंदर या लोईर कोट के अंदर क्योंकि है कोट प्रेजिदेंस की रेफरेंस के बाद अप्रूव ओगा इंदी भाषा का एक व्यक्ति को अगर पैंशन में एक रुपे वरिद्धी देनी है, तो लग भग तीन करोड और नबे लाग के आसपास एक रुपे से एडिशनल बोज आता है, और उसके बावजूद भी बिना बजट की वो करें, सरकार ने साथ दिन में इन रिड़ने देनी हैं, तो लग ब मिनिस्टर उसके अपना काम कर रहे हैं, और मैं इमानता हूँ कि आने बाडे समय में, प्राइमरी स्कूल जो सरकार के हैं, उनके एप्रूब्मेंट में सरकार कदब टाइए, उसके अंदर भी वर्की पेंडेंसी रही, सरकार ने उसको टाइम दिया है, मगर मन्थली बिना पेंडेंट करें, अगर वो काम करते हैं, नहीं तो फिर मन्थली बेसिस पर, अर्याना सरकार उसी पैसे से उस हाइवे को डवलब करेगी, और हमने तो एक सुझाब भी रखा था, जब एचे साइडी सी की बैटक थी, कि एक बड़ा हाइवे के उपर हम बोड लगाए क्योंकि ये लोगों के पैसों से बनावा हाइवे है, पेटू यूज है, कि अगर आपका एक रुपया टोल वहाँ जाएगा, तो टोल बोड पे टोटल प्रोजेक्ट को से एक रुपया माइनस होता रहेगा, और अर्याना के नहीं देश के हर नागरी को पता चलेगा कि उन दस विधायक जीते हैं, वही चीज किसी व्यक्ति के बारी-बारी कहने से सत्य हो, तो मैं तो इतना ही बोलूंगा कि वो बोलते रहे, क्या पता प्रमात्मा आने वाले समय में बनाई दे, चोटाला साब का आज ब्यान चपा हुए है कि मेरे से डरते हैं सरकार के लोंग, मेर साथ देकर 18,000,000 वोट देकरा 10 विधायक कैसे जिताए और उनकी पार्टी जो 20 विधायकों पी थी, वो एक प्या के कैसे सिंटी, तो मेरे से बड़े है मैं चाहूंगा आप और सवाल उनकी प्रती ना पूछे, अब आपके विधाये रामकुमार गोत्मी संतूष्ट है जो पूल बनना है क्योंकि बसक्ता तो जुलाइ में खतम हुजाएगा डिरमान हो जाएगा पूल लेकि अब तो पूल नहीं बना है, कैसे ट्रेट्पी का दूल करें है कि काम क्योंकि नैशनल हाइवे अथर्टी ऑफ इंडिया के पास है और उसका बेसिक अप्रूवल जो एक् जात्रों पर हमला हुआ है उसको आप इस नजर देखते क्या जाएगा जात्र को अधिकार है कि वो अपनी बात को एक्सप्रेस करें हमने भी जब इंसो खड़ी करी थी चातर जंग चुनाव तक कारे करें मर कानून तोड़ना और कानून के दजियां उडाना ये किसी के और एक्सप्रेशन को वोईलेंस में ले जाना मैं मानता फिर देश की एकता रक्टता पर सवाल उठाता है तो रिशन जी मैं एक चीज़ ये क्या रहा हूँ कॉंग्रेस सरकार करनाल पंचकुला रोत पांच-शेसो करोड़ पे लगे कॉंग्रेस सरकार ने बनाए लेकिन प अधीन है तो मैं चाहता हूँ कि आप सब उनसे मिले अपने सुझाव दें मंतरी बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं प्रदेश के अंदर चाहे ताल टाइट कराने की बात हो लोगों के बिल दरुस्त कराने की बात हो इस तरह की चोरी रोकने की बात हो मैं भी मानता हूँ कि हर मंतरी की दिम्यवारी है को कारे करे अधिकारी का ना मुझागर करना ना करना क्योंकि मेरे मैक मेक का काम नहीं है मैं इस पर टिपनी ना करो तो हर्याणा के मुख्यमंत्री मनोहरलाल ने आगामी 12 जनवरी को हर्याणा के सभी 22 जिला मुख्यालों पर आयोजित होने वाली रन फॉर यूथ मैराथन दोड को लेकर परदेश के सभी उपायुक्तों को निर्देश जारी किये हैं। दोड में भाग लेंगे और परतेएक जिले में इस कारेकरम में मुख्य अतिति की घोशनाएं पहले ही की गई हैं। उपायुक्त हेमा शर्मा ने कहा कि इस कारेकरम को सफल बनाने में सभी सरकारी अर्ध सरकारी विभागों के अलावा सभी समाज से भी संसथाएं। क्लब्स, शिक्षन संस्थाएं, पंचायती राज संस्थाओं के सदस्से, नगर निगम तथा नगर पानिकाओं के सदस्से बढ़ चड़ कर भाग लेंगे। उन्होंने सभी अधिकारियों को निर्देश दिये हैं कि इस कारे को सफल बनाने के लिए सभी प्रयास करें। पान पूंट बनाएं के हम तीन किलो मेटर का उससे Ah D h to क्लोमेटर वाली होगी ओट्नीकृमेटर वाल सीथ निंगल जाएंगी और जो हमारा गए नवाला की तरफ ये तुऑ नूर। ऋ उने फिपकर्वदी क्वाइब करते हैं यूटन करा के खतम सारी यहीं पर चौंक के उपर होगी तिए लिए जद्धी जारी हो देगा आज श्याम तक जारी कर देने कि कि अजय कर देख कब होनी है कि इजद्ध श्याम तक इने कीमेटर के खते हैं जासे कि आप सभी जानते हैं इसमें तीन केटिगरी बनाई गई है तीन किलोविटर की, पाज किलोविटर की, पाज किलोविटर की, सुबह ये मैरथन चुरू होगी, और मैं बगत दस बजे के असपा से खतर होगा, और उसके बाद सीयम साब जो अचीवर सेंजी लेके, जिनोंगे अपने किसी भी शेत्र में कुछ हासिल किया है, उनसे इंट् करते हैं, कि इसमें जादर स्यादर लोग अपनी ही रिष्टेशन कराएं, बड़ा सरल सा प्रोसे से रिष्टेशन का, सिंपा साइट पे जाके आपको अपने बारे में पुछ इंट्रूमिशन फीड करनी है उसमें, और आपका रिष्टेशन होजाएं, और जादर स्यादर कि इसमें जो भी उप्लब्धी हासिल किया तो भूब उसमें आएं और सीम साब के साथ जो बात चित करने का उनको मुगा में रेगा, उसमोखे का वो कायदा है तर लगभा कितने लोगों कि आने की आशा लगा रहे हैं, आप मैरतन में हिसा लेंगें? अब लगभा, दसजार से तो उपर की उमिद लगा रहे हैं, अभी तक हमारी चारजार की क्रिवले सेशन होच किया जी लेके अंदर, और से जादा किया हमारी देशन होच किया जीटी रोड पर संगीत की शोर सिनेमा वाली गली में सोमवार शाम करीब पोने चार बजे बेरिंग कारोबारी सतीश महाजन की जेब से करीब चार लाख रुपे कीमत के गहनों से भरा एक पर्स गिर गया, एक रहागीर पर्स को उठा कर संजे चोक की तरफ भागया कारोबारी सतीश महाजन के पास में ही स्थित यूनियन बैंक के लोकर से गहने निकाले थे, सीसी बेरोड कोर्नर पर एसके बेरिंग के नाम से उनकी दुकान है, महाजन ने बताया कि उन्होंने बैंक लोकर से चार सेट गहने निकाल कर जैकेट की जेब में रखकर वह कार के पास जा रहे थे, तभी पर्स गिर गया, पर्स में 10 तोला के करीब सोना था, जिसकी मार्किट व करवीन के साथ अपने बेटे के साथ हुई मार्किट के एक सिल्सले में डियेसपी से मिलने आया था, वापसी पर संदीब को बैंक में काम था, वह बैंक के अंदर गया था, जबकि नवीन बाहर उसकी इंतजार कर रहा था, उस दोरान उसे 10 तोले सोने से भरा पर्स मिला था नवीन ने अपनी इमानदारी का परिचे देते हुए उटला के भाजपा वरकर विजेंदर को पूरी घटना का ब्योरा देकर सोना उसके सही मालिक तक पहुचाने की बात कही, आज शाम भाजपा वरकर विजेंदर ने यह सोना बैंक में आकर महाजन को फोन करके वापिस ल चैंपिंशिप है, अच्छा खिलाडी है, उसको तीन लड़कों ने वो कोचिंग पे जा रहा था, उसको एर के बुरी तरह पिटा है, तो उन्होंने उन्नीस तारी को कंप्लेट दर्ज गराए थी, तो उसके कोई कारवाई नहीं थी आज तक, एक्चली हम तो अपने तो मैंने उनसे कमेंट करी तो उन्होंने फिर डिएश्पी संदीब को बोला भी हमारे पर्टी के एक्टिव कारिया करता है, नेता है, और पिजह इंदर सींगे, आप से मिलने हैंगे, यह समसे करो, तो फिर हम गए डिप्टी साब ने रिस्पोंस ठीक दिया, बट जो मुल अपरजन जी का, जैसे आपने बताया कि आपके कोई जानकार कोई मिला यह क्या रहा है, अच्छली सर क्या था, यह बैंक में गए किसी काम से, अपने बैंक रिलेटेट, तो उसमें क्या हूआ कि यह दो तीन साथी दे, और यह प्रवीन कुमार, यह दो तीन साथी दे, तो उस बंदे ने, क्या नाम अशका है? प्रक्मान नमीन, नमीन है जिसको मिला यह, नमीन ने के सामने सेर करी भी मेरों को यह ऐसे चीज मिली है, देखो यह बोल्ड है, तो उसने सेर करी तो फिर अप उसकी तो इनोंने मेरों पोन किया, बहला है, ऐसे बात होगी जी उनकर जी तो इसमें इनोंने मेरे से बोले, मैंने का वही ऐसा कल, मेडिया में बे आ जाएगी, सोसल मेडिया में बे आ जाएगी, जैसे इस सिस्टम होता मैं आपको कैचप परनूँगा, और आप अपना काम समढ़ो, और ऐसे ही उनका मिले अभी सिस्टम कर लेंगे, और वह भी नही जैसे से बातों, उसने रिस्पोंस दिया विलेट ही, मैं बलाता हूं उनको, इडेंटिफाई के, तो फिर सतीज माजनची को बुलाया, तो अपर हमारी बात चीत हुए, तो जैसे ही भी मतलब, इनोंने मतलब कौल करके तुरों ताइव में चारे, मान सा मान से अंतों नों से और पता लेगा है कि हमारे संगठन के आदमी है, बीजेपी के आदमी है, संगठन के लिए करिया करते हैं, तो और बुत्सा हुए हमारे को मिलके, भी हमारी विश्य में लाजाने एक दूसरी कि किसको जुरूत पढ़ते हैं, क्या नाम आपका? बीजे इंदर शिंग सार, आप पार्टी में विजे में हो, कौन से गाउं से, गाउं उटला है, इस तरफे पन पतर रहते हैं, नवीन भी उटल लखा है, इनने ये कारध गाउं से, यह जैसे गाइडलेंस नी, क्योंकि डरत होता ही आदमी को, क्योंकि इन उनने एक बार में बाउजी को भी नी पता एक्चिली कितना है, क्यों लेडी जोंको पता होता है, यह तो लोकर से उठा लाए, तो उनको यह था कि वही उनने बारा तो ले निखवा रहा है, जी कही आसा रूटी ने पड़ जाए, मैं अब लैसो कुछ नहीं है, ठीक है, बड़ता है, पुली सानों के भी चक्कर लग यह था कोई बार नहीं होगी होगी, आपका काम हो जाएगा, लेकिन मुझे कुछ शाम ताव इन एफट नहीं आई, मैं दबार ठाने गया, मैं आप से लिखाओ पूरी तो यहां तो बैठा था, तो मुझे भी बैंक से फोन आ गया, तरुणशी का, करें आपको चल्दी इनको देखाई बाईसा बैठे थे, बड़े प्यार से गिले मिले मेरे, मुझे गया, जी हाँ, आपकी पैस्चान है, कोई मैंने पैस्चान मदा दी, हाँ बिल्कु थी पैस्चान दाई आपने, यह लग रहा आपका, हम आपकी खोड़ों पजी देखवार में, तो इसलिए इसलिए बाईसाफ जिसको मिल जाए वो, का तब ही यह मेरे यह, तो यह बहुत बढ़िया कि इन्होंने उधारन पेश किया आपकी तो यह वापस करके, मैं सब तुम्हें बियान नहीं कर साथा, बहुत जितना भी था इसलिए उतना ही खाउता है पाकिस्तान के ननकाना साहिब में हुई निंदनिय घटना का जहां पूरा देश रोश जता रहा है वहीं आज पानिपत में भी आपसी भाईचारे के लिए मुस्लिम समाज ने सिख समुदाय के साथ सडकों पर उतर कर पाकिस्तान मुर्दाबाद के नारे लगाते हुए कहा कि पाकिस्तान हिंदू मुस्लिम सिख इसाई का आपसी भाईचारा खराब करना चाहता है लेकिन हिंदुस्तान में मुस्लिम समुदाये ऐसा नहीं होने देगा। लोगों ने रोश मार्च निकालते हुए उपायुक्त के माध्यम से रास्टरपति के नाम ग्यापन सोपकर, पाकिस्तान, मध्य परदेश वा उत्तर परदेश में सिख समुदायों के साथ हुई निंद भुषत liter पक्रने रचते हैं इनको फदा नहीं यह सारय हम अध्य बाइए क्षाव भा इपिसरी से लुषत में टो से जिए राइट अपानोय को तेप्स भाइए आप सी मुथ याननौय को बात इकलिए हमे गराइट और ने मैं पाला है ला और आ़ आप सुंत गिरे ना गाय सब्सक्राइप एस्सक्राइब मुकरता थे नंवी पा। पाकिस्तान में हमारे समाज के साथ खास सपाईयों के साथ गुर्दवारे पर और उनके साथ को हो रहा है इसके लिए हमें बहुत दुख है और हम सब्सक्राइब के साथ है और हम आज शीख मुस्लिम एक कामन दिखाना चाहते हैं कि हिंदुस्तान का मुझल समाज के साथ है पाकिस्तान अपनी हर्कतों से बाज आए उसके साथ में प्रोदारों पर उनके साथ उत्ता चाहते हैं उसको वह रोख है और जो जो ऐसे शिखत्तियों में इन बॉल में अज पूरे देश को यह संदेश देना चाहते हैं कि हिंदुस्तान का मुझल समाज शीख समाज पाकिस्तान में उनके साथ में उनकी आवाद के साथ आवाज अमारी दन्मन धन उनके साथ हम पागत चलेंगे जरूत पड़ेगी जिस जिस करवानी देनगत यारे हम सिख किया है और जो मद्य प्रदेश में जो सिखों के घर उजाड़े गए हैं और यूपी में एक नगर किर्टन निकालने पे जो पच्वं गाड़ियों को चिलान किया गया है इन सभी बातों का आज रोश परकट करते हुए हम राष्ट्य पति की नाम जिस साब को ग्यापन दे राष्ट्पति के नाम ग्यापन देने वो जो सिखों के पर बहुत बुरी घटना की है पाकिस्तान ने ये बहुत निंदनी है हम सब इसका मुस्लिम समाज पूरा पानीपत समाज क्या पूरा दुनिया के मुस्लिम समाज सिख भाईयों के साथ खड़े हैं और ये इस तरह की झाल